Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Lady sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, girls top, बच्चों के all project, cap, blanket, gents half sweater, full sweater, jacket. इसके अलावा आप इस पैटर्न को बॉर्डर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। यदि आप इस पैटर्न को बॉर्डर के लिए अप्लाई करोगे तो सबसे पहले अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालोगे। फंदे डालने के बाद हमारा ये पैटर्न बॉर्डर के लिए बनना स्टार्ट हो जाएगा। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं, फिर धागा पीछे, फिर दो फंदे सीधे, एक दो। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो है फ्रंट साइड से, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट में हमारा एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे सीधे फंदे आ जाते हैं, इनमें हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए इन फंदों को हम ट्विस्ट कर लेंगे। सेकंड नंबर का फंदा हम राइट नीडल में इस तरीके से उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे और बैक साइड से इसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। इस तरीके से हमने इन दोनों फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। अब राइट नीडल वाला फंदा भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन दोनों फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे। ये देखिए एक और दो। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब नेक्स्ट फंदे हमारे ट्विस्ट होंगे, सेकंड वाला फंदा आगे लाएंगे, फर्स्ट वाला फंदा पीछे। अब इन दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। सेकंड वाला फंदा राइट नीडल में उठाएंगे आगे की साइड से, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, बैक साइड से इसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। राइट नीडल वाला फंदा भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर दोनों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हम पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से जो हमारी सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनेंगे, सेवन्थ रो को हम थर्ड रो की तरह बुनेंगे और रॉन्ग साइड से जो हमारी एट्थ रो आएगी उसको हम फोर्थ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए।
हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.